हेलो फ्रेंड्स चलो आज हम बनाते हैं जीरा रैस जीरा रैस बनाने के लिए मैंने ये चावल लिये हैं इसको अच्छी तरह पका के जैसे हम अपना वाइट चावल बनाते उस तरह से इसको 100% पका के लिया है और हमने लिया है मटर, मिर्ची, हरी मिर्ची, बारिक कटा हुआ धनिया जीरा और कुछ मसाले खड़े मसाले हमने गैस पर कड़ा ही रख लिए उसमें हम डालेंगे थोड़ा ऑईल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे खड़ा मसाला उसके बाद डालेंगे हरी मिर्ची इसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा इसमें जाएगा मतर अब इसमें डालेंगे ये चावल इसको अच्छी तरह से मिला के लेंगे इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जब हम इसमें चावल पका रहते तब हमने इसमें नमक डाल के चावल पकाया है सबसे लास्ट में इसमें डालेंगे धनिया देखें हमारा जीरा राइस बन के रेड़ी है और मैं अब इसको खाऊंगी थाली पेट के साथ अगर आपको इसकी थाली पेट के रेसिपी जाननी है तो मुझे कमेंट करके बता